हेलो दोस्तों, वेल्कम टू सफलता मंत्र अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनेकडमी की लर्निंग आप पर भी देख सकते हैं इस पर आपको मेरे सभी UPTET से रिलेटेड इंपॉर्टन वीडियोस मिल जाएंगे कोर्सेज मिल जाएंगे, उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूँ तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिये लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंक्यों दोस्तों दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग डिसकस करेंगे संस्क्रत का एक इंपॉर्टन मॉडल पेपर, जिसमें आपको मिलेंगे संस्क्रत के इंपॉर्टन कोश्चन्स जो कि पिछले वर्सों में एक्जाम में पूछे गए हैं और आगे आने वाले समय में पूछे जा सकते हैं ये आपके UP, TED, C, TED सभी के लिए काफी important है तो इन questions को अच्छे से देख लीचे एक एक question का answer देते रही है पिछली वीडियो की तरीके मैं आपको 2 second का समय देता रहूँगा हर question पर और बहुत ही important question है तो चलिए शुरू करते हैं आज किस पार्ट को दोस्तों सभी आपको व्याख्या सही थल मिलता रहेगा तो इसके लिए आपको हमाय चनल को subscribe करना होगा ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो का notification समय पर मिलता रहे तो दोस्तों आप देखते हैं पहले question से पहले question में लिखा हुआ है हावर्ण से उचारण स्थान विद्धे मूर्धा, कंठा, तालू या फिर नासिका तो आपको बताना हावर्ण जो होता है इसका उचारण स्थान क्या होता है यह आप लोगों से पूछा गया इसका आंसर जल्दी से दे दीजे आप लोग क्या आंसर होगा इसका तो दोस्तों हावर्ण का उचारण स्थान कंठ होता है क्या होता हाँ, देखे बोलके देखे आप लोग कंठ से आवा निकलेगी तो इसका उचारान स्थान क्या होता है कंट होता है इसका कुछ अन्द इंपॉर्टेंट है इने देख लेते हैं तो आ हो गया छोटा आ हो गया इसके आद अहा हो गया इनका भी उचारान स्थान कंट होता है इसका मूर्धा किसका होता है ये टावर्ग का मूर्धा होता है और तालू होता है और कंट किसका का वर्ग का उचारन स्थान कंट होता है इस चीज़ें याद कर लिए आप लोग कई बार एक्जाम में पूछे जाते हैं उचारन स्थान तो लगवाग एक से दो नंबर का निश्यत पूछा जाता है और हिंदी दोनों सब्जेक्ट्स में पूछ पूछा जाता है तो उचारन स्थान को अच्छे से याद कर लिजिए अब बढ़ते हैं सेकेंड नमबर कॉश्यल पर", इसमें आप पूछा गया एक पूछा गया एक जारन स्थान किया हो गड़ा, कंठोष्ठम, दंतोष्ठम, कंठताव। या फिर नासिका जल्दी से अपना अंसर दे दीजे बताई ये क्या होगा ये का उचारन स्थान तो दोस्तों इसका कंट तालू होता है कंट तालू किसका एका हो गया और इसका आये का भी कंट तालू होता है उचारन स्थान ओ का उचारन स्थान जो होता है वो कंटो कंटो कं चारणिस्थान नासिका होता है इसका बढ़ते हैं अगले कोशन पर मूर्धा उचारणिस्थानम कत्थिते मूर्धा उचारणिस्थान में से किन का होता है लावानस से रावानस से या वानस या फिर नावानस तो मूर्धा पूछा गया मूर्धा किसका होगा मूर्धा जो हो स्वर कितने होते हैं या आप लोगों को बताना है जल्दी से संसक्रथ में कुल सवर कितने होते हैं इसका ज़ंत्य 001 यानि कि 900 होते हैं संस्क्रथ में काबटें फाइब नंबर क्वेचेन पर फाइब नंबर कुष्टन है फाइब लिंगे प्रतमा विभक्ते बहुबचने रूपमभवती तरी सब्द का इसतरी लिंग का प्रतमा विवक्ती बहुबचन का रूप क्या होाँ तरेजेस्ट्र तरय है और पय तरी कि इस用 Sunde呢 या फिर त्री भी तो इसमें आपको बताना क्या होगा तिस्त्रह कहा जाता, B number option बिल्कुल सही हो जाएगा, अब बढ़ते हैं 6 number question पर, खालिस्थान वेदा संती, वेदा संती यानि कि वेद कितने हैं, चत्वारी चतस्त्रह, चत्वारा या फिक चत्वारा, तो दोस्तों इसमें आपको सही, इसका सही link का, सही बचन का पर्योग करके, इसमें बताना है, सभी का मतलब 4 है, लेकिन एक का इसत्री link में लिखा हुआ, एक का बचन में लिखा हुआ तो इसका जो सही रूप लिखा जाएगा वो कौन सा होगा, तो इसका जल्दी सा आंसर दे दीजिए आप लोग इसका B number option सही हो जाएगा चत्वारा वेदा संती अब क्यों इस प्रकार से लिखा क्योंकि ये चत्वारा जोता है पुलिंग का रूप होता है और वेद के लिए पुलिंग के रूप का प्रयोग किया जाता है इसलिए इसे चत्वारा लिखा चार वेद होते हैं इन में से मैं आपको संस्कृत साहित का जो लौकिक साहित पढ़ाया था उसके इंतर्गत मैंने आपको एक एक चीज बता दी थी क्योंकि वेद से लगवग एक से दो नंबर के question पूछे जाने के chances बने रहते हैं तो जैसे साम वेद का अर्थ क्या होता है साम वेद का अर्थ होता है जो गीत से संबंदित हो साम का मतलब क्या होता है साम का मतलब होता है गाने से संबंदित तो वो साम वेद हो गया गीतों से संगीत से संबंदित होगा अथर्वेद का मतलब क्या होता है अथर्व का मतलब होता है जादू टोना तो अथर्वेद ज लता नाम या फिल लता हां, तो इसमें आपको बताना कौन सा सही होगा, लता सब्द का, लता किस प्रकार का सब्द है, आकारंत इस्त्री लिंग सब्द है, आकारंत इस्त्री लिंग का एक रूप आप लोग याद कर लेंगे, तो उससे आपके सभी रूप याद हो जाएंगे अब आपका क्या पूछा गया, सब्टिमी वक्ती बहुचन पूछा गया है, देखिए सब्टिमी वक्ती बहुचन में लगवग 90% आप लोग मानलीचे सब में रूप सेम होते हैं, क्योंकि अंत में सू लगाया जाता है, किसी में इस परकार से लगा जाता है, आपको यही कन् लता में क्या होता है लता में ही सिर्फ व्यानी की आकारांत इसरी लिंग जो होता है उसमें इस प्रकार का सू लगता है वाकी सभी में इस प्रकार का सू लगता है आप किसी के भी रूप उठा कर देख लिए सप्तियों अक्ति बहुबचन में इसी प्रकार से आपको मिलेंग से होगा एर्थ नंबर कोश्चन में पित्र में जल्दी से अपना अंसर दे दिए तो दूस्तों इसका डी नंबर ऑप्शन से होगा इस प्रकार से लिखा जाता देखिए ये भी सही माना जाएगा ये ये ना लिखा हो लेकिन ये इस प्रकार से पित्रा नाम लिखा हुआ तो नहीं लगता है पित्र सब्द में तो यह वाला डी नंबर आप्शन सही हो जाएगा आप लोग एक एक चीज़ समझते रहे हैं और अपना अंसर जरूर देते रहे हैं अब इसका नाइन नंबर कोशन है अस धातो लोट लकारस मध्यम पुरुस एक बचन का रूप क्या होगा यह बताना असी एधी संतु या फिर असानी जल्दी से आप लोग अपना अंसर दे दिजिए अस धातो लोट लकार का रूप क्या होगा तो दोस्तों इसका बी नंबर आप्शन सही हो जाएगा एधी लिखा जाता है क्या कहते हैं एधी कहते हैं किसे अस धातो के मध्यम लट लखार आपसन सही हो जाएगां पूछा तो इसका एधी लुठाइग जाएगा लेकिन काफे आप लोग कहह रहे थे कि बहुत ही इसी पेपर आ रहे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए थोड़ा moderate level का paper लेकर आया हूँ, उसी बज़े से, कि आप लोग ये न कहे पाएं कि कोई भी चीछ छूट गई है, इस बज़े से इस प्रकार के questions को भी हम लोग discuss किये लेते हैं, तो दोस्तों, अब आप लोग को एक question का answer comment box में देना है, आज का question है, राम सब्द के तरतिया भिवक्ती एक बचन का रूप बताना, आपको राम सब्द के तरतिया भिवक्ती एक बचन का रूप क्या होगा, ये आपको comment box में बताना, अपना answer जरूर दे दें अधिक से दिक संख्या में, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आप लोग प्यात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, जल्दी से अंसर दे दिजेगा आपना राम सब्द के तरतिया भिवक्ती एक बचन का रूप क्या होगा, अब इसका 11 नंबर question है, क्रेधातु लंग लकार से उत्तम पुरुस से बहु बचने रूपम विद्धते, क्रेधातु का लं पुरुस बहु बचन का रूप पूछा गया आपसे, तो क्या होगा, किस प्रकार से मैंने आपको बताया थे, देख लिते हैं, 11 नंबर question का कौन सा option से होगा, तो इसका C नंबर option से होगा, अकुर्म लिखा जाएगा इस प्रकार से, क्योंकि जो आपके लंग लकार के बहु बहुषण का रूप होते हैं, उनमें विसरगे नहीं लगाई जाती है, यही अंतर होता है, ऊपर आपको और रूप में विसरगे मिलेंगी, लेकिन जो उत्तम पुरुस बहुषण हो गया, मध्यम पुरुस बहुषण हो गया, तो यही बाला option से हो जाएगा, अकुर्म लं आपको धातरूब बनाने है यदि आप लोगों ने ना देखियों तो जरूर देख लें और दूस्तों साथ ही साथ आज सुबह में आपके तत्सम तध्वह सब्दों के लिए एक ट्रिक लेकर आया था जिसमें मैंने आपके सभी तत्सम तध्वह सब्द ट्रिक के माद्यम से आपको समझा दिये थे तो यदि आप लोगों ने ना देखियों तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ से उसे भी जरूर देख लीजिए एक के कोश्चन को समझ लीजिए अब बढ़ते हैं ट्वल नंबर कोश्चन पर पाध हातो लट लकार से पर्थम पुर रूप भी मैंने के करके बता दिये थे लट लकार कौन सा होता है लट लकार होता है भविस्तिकाल के लिए भविस्तिकाल के लिए कौन सा लकार प्रियुक्त होता है तो यह लट लकार होता है अब लट लकार का पर्थम पुरुस भहुबचन का रूप पूचा गया था तो म दूत्तमपुरुष के होते हैं पासयामी पासयावा पासयामा तो इसमें आपका एक बचन एक पुरुष भवचन पूछा गया था प्रत्मपुरुष भवचन तो इसका आपका एं नंबर ऑप्चन बिल्कुल सही हो जाएगा अब बढ़ते हैं थर्टीन नंबर कॉशन पर सं संस्क्रत में कितने कारक होते हैं सब्त अश्ट सठ या फिर पंच जल्दी से अपना अंसर दे दीजे मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ बहुत ही इंपॉर्टन कोश्चन है कौन सा होगा तो दुस्तों इसका सी रंबर आप्शन से हो जागा सठ यानि कि संस्क्रत में क दूटन 6 कारक होते हैं तो दुस्तों कौनकौन से कारक आते हैं छे देख लेते हैं सबसे पहले आता है करता कारक इसके आद कर्म कारक उसके आता है तीस्रा करण कारक चौथं में संबंद और संबोधन और जूड़ जाते हैं अब बढ़ते हैं 14 नंबर कोश्चन पर वालका खालिस्थान विभेती रिक्तिस्थान पूरियती आपको क्या सर्पत से सर्पात सर्पाय या फिर सर्पे तो इसमें आपको भरना क्या सही होगा सर्प का कौन सा रूप भरा जाएगा तो यह आपका कारक के इंतर्गत आता है और मैंने आपको कारक के इंतर्गत बताया था कि जब किसी से भहे की बात होती डर की बात होती है तो उसमें आपकी पंचमी वक्ति प्रयोक की जाती तो सर्प की पंचमी वक्ति क्या होगी सर्पात होगी यानि कि बी नंबर आप्शन सही हो जाएगा वाल सभी पिछली वीडियो उसको जरूर देख लें UPTT एक्जाम के लिए काफी important है अलाग से पूरी playlist बनी हुई उसे देख लें तो बढ़ते हैं 15 number question पर राच्छसा, खालिस्तान, इर्षयन थी इसम समुचित पदेन, रिक्तिस्थानम, पूरियती इसमें आपको समुचित पद भरना, रिक्तिस्थानमे क्या होगा देवा नाम, देवे, देवेसु या फिर देवेब्भे तो इसमें जल्दी से अपना option बता दीजे कौन साथ बिल्कुल सही होगा तो इसका D number option सही हो जाएगा क्या देवेब्भे हो जाएगा, राच्छे साथ देवेब्भे इरसें ती, ये वाला option बिल्कुल सही हो जाएगा, देख लीजे आप लोग और ये आपके 15 question complete होगा अब आप लोग बताएगा कि 15 question में आपके कितने question सही हुए है और आगे आपको किस topic पर वीडियो चाहिए ये भी बताना मत भूलिएगा आगे आपके सभी topic में आपके complete करवाई दे रहा हूँ मैं आपके लिए daily team वीडियो लाता रहता हूँ practice set की और topic की भी तो दोस्तों ये आपने ना देखी हैं तो जरूर देख ले और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए उसे लाइक करने अपने सभी दोस्तों के साथ share करना ना भूले आज के पार्ट में इतना ही thank you दोस्तों